आदी मानों का हितियास हर कोई जानना चाहता है हमारी पूरुज केशे थे उनका जनम केशे हुआ आदी मानों का हितियास करीब 44-44 साल पुराना माना जाता है जब से पर्ति उपर जनम हुआ तब से मनुश्य रहता आया है हमारी पूरुज पहले बंदर थे ये लोग पहले जंगली जानुरों का शिकार करते थे परन्तु बात अब सामने आती है कि दर्ती पर पहले मनुश्य का जनम हुआ या पासों का जनम आज भी एक रहसे बना हुआ है वेग्यानिकों की मानी तो दर्ती पर मानों का जनम लगबग 40,000,000,000 वर्स पहले हुआ था माना जाता है कि सबसे पहले मानों का जनम अपरिका मादी में हुआ था पहले मानों पेड़ों पर ही रहा करते थे वे शिकार करके अपना गुजारा करते थे एक समय काल पड़ा और दीरे दीरे ये बोजन की तलास में उदर उदर बटकने लगे माना जाता है कि हमारे पूरुच पहले कापी लंबे और चोड़े थे अपरिका में एक नरकंकाल मिला जिसके लंबाई 12 पूरती इसी अंदाजा लगाया जा सकता है कि हमारे पूरुच कैसे थे समय के साथ साथ इनके दिमा का भी उकास होने लगा दिरे दिरे इन लोगोंने पतर से आग दलाना सीख लिया पतर को ही अपना उजार बना लिया ये लोग समय में रहने लगे पेड़ों को कंद मूल पलकाते थे दिरे दिरे सिकार करना सीख लिया वे जानवरों का मास्क खाने लगे पहले मानू आवस्ता में ये नगन ही रहते थे दिरे दिरे इन लोगों ने पेड़ की चाल से अपने बदन को डखना सुरू किया पेड़ की चाल कोई अपना पहला कपड़ा बना लिया इनको किसी भी बासा का ग्यान नहीं था पहले इसारों में समझा करते थे दिरे दिरे इन लोगों का विकास हुआ और बोलने लगे ये दिरे दिरे कहती करना सुरू कर दिया इनके कहती करने का पहला प्रमान नील नदी की सब बेता से ग्यात होता है जहां पाने की सुविदा होती थी वहीं पर यह राग करते थे क्योंकि इनको सिकार करने की पूरी सुविदा मिल जाती थी आदी मानमों में एकता काफी थी यह सुमों में राग करते थे किसी एक विक्ते पर संकट आता तो पुरा समुदा एक कड़ा हो जाता था दिरे दिरे ये समोब बना कर रहने लगे सवाल ये उड़ता है कि सबसे पहले मनुश्य का जनम दर्ती के किस बाग पर हुआ था सबसे पहले दर्ती पर इनिसानों से पहले और भी कुछ था कुछ विद्वानों के माने तो मनुश्य से पहले दर्ती पर डायनासोर नामक विशाल जाती थी इनका आकार हातियों से भी दस गोना बढ़ाता माना जाता है कि दर्ती पर डायनासोर का राज्ता मनुश्य का जनम भी नहीं हुआता डाइनासोर को हमारी पूर्वज माना जाता है एक कोकार जानवरती इनके कंकाल अप्रिका मादी में मिले है आदी मानू की उत्रवूत पत्य को लेकर आज भी एक रहस्य बना हुआ है